नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सिधार्त और आप देखरें मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल सिधार्त आज हम बात करने वाले हैं करोड़े बारे में तो बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कर रहे होंगे जिसे एपीजी से पीएजी पीएजी से जीप और कुछ लोग वीडि लिए तो लैप्टॉप में यूज किया होंगे तो आज मैं आपको गूगल राइप इसे कैसे यूज करते हैं तो आज मैं आपको इसी के बारे में आपको बताने वाला हूं कि गूगल राइपे किसी भी वीडियो उसको किस तरह से फॉर्मेट किया जैसे अगर कोई MKV इसमें आपका कोई भी डाटा नहीं जाता का मतलब कि जो आपको पेज ओपेंट करने में जो आपका डाटा खर्च हो रहा बस उतना ही आपका डाटा खर्च होगा जैसे अभी मैं एक वीडियो अप्लूर किया था कि हाउ टू मूग गूगल ड्राइप वीडियो तू समझ लो कि MKV अगर है गूगल ड्राइप में तो MKV को आप MP4 में आप कनवर्ट कर दो और MP4 कनवर्ट होने मुश्किल से 1-2 सेकंड का टाइम लगता है जैसी वो कनवर्ट होता है उस कनवर्ट होने के बाद जब वो MP4 में हो जाता है तो आप उसे इसली बहुत असानी से गूगल ड्राइब के यह फिर कहीं भी अगर MP4 MKV कहीं भी अगर वीडियो का अगर आपको लिंक है तो आप उसके थूरू भी इसे आप कर सकते हो तो इस वीडियो को जहां से देखना आ था कि आपको सही से समझ में आ सके तो सबसे पहले हम Google Chrome open करते हैं जहां पे Google Drive मेरा पह और एक खोल्डर है तो आप यहां पर देख सकते हो इसके प्रोपर्टीज में मैं गया यहां आप देखते हो .mkv format है तो जब मैं इसको यहां से upload करने का कोशिज करूंगा तो आप देखना यह सो नहीं करेगा तो यहां पर आप देख सकते हो यहां पर वह MKV फाइल सो नही कर रखा होगा की उसमें कैसे वीडियो करना होता है तो वीडियो को अप्लोड करना होता है तो वीडियो को एक बदाबराबर यह उतना ही डाटा खर्च हो। अगर आपका pasto mb का गड़ वीडियो है तो pasto mb आपको upload खरने में खर्च हो जाता है फिर उसके बाद convert होने के बाद उसे download जब आप करते हो तो download में खर्च हो जाता है pasto mb टोटल मतलब एक जी भी आपका data चला जाता है तो अगर आपके पास already google drive में अगर कोई video है mkb video तो उसे आप कैसे convert कर सकते हो किसी भी format में तो आप में आपको wave बताने वाला हो तो सबसे पहले देखिए क्या करना है यहाँ पर जो आपको video दीख रहा है इस पर आपको right click करना ह किलिक करने के बाद आपको हैं open with में क्लाउट कंवर्टर पर जाना है अगर आप में एक claude converter आप यहां पर connect to more apps में आपको जाना है और वहां प्रक ऐपको cloud Google Drive में इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको यहां क्या करना है क्लाउड कनवर्टर पर आपको बस क्लिक कर देना है तो आप यह देखना मुवीज जो भी मैंने वीडियो थे वो उसका टाइटिल यहां पर सो कर रहा है बाद मैं आपको बता दूँँ यह जो वीडियो है आपको फॉर्मेट मिलते हैं तो इसमें आपको एक दो तीन चार पाट छे अटाट नो दस ग्यारा बारत तेरह 14 चौदा तरह के आपको फॉर्मेट का अप्शन मिलता है आप इन में से किसी भी फॉर्मेट में आप अपने वीडियो को आप कर सकते हो तो मैं आप तो मैं यह यहां MP4 सेलेक्ट कर लेता हूं MP4 सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है यहां पर सेव फाइल टू मैं गूगल राइव यह पाई डिफोल्ट यह चेक ही रहता है अगर नहीं है तो आप उसे चेक कर लो और यहां Google Drive के अलावे आप और भी क्लॉड में आप सेव कर सकतो जैसे ड्रॉप बॉक्स है Google Drive, OneDrive बॉक्स आप इसमें जो सा भी आप सेलेक्ट करोगे वह आपके उस क्लॉड पे यह करवर्ट होने के बाद सेव हो जाएगा और मैं आपको बता दूए इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगता है इसको करवर्ट होने में मुश्किल से दो पां पांस सेकेंड तक लगता है सारे 800MB के वीडियो को करवर्ट होने में तो आपको बस यहाँ पे क्लिक कर देना है अब यह करवर्ट होने के बाद आपका ओटोमेटिक जो है यह गूगल ड्राइब आप यहाँ देख लो सेविंग फाइल टू गूगल ड्राइब तो यह अब गूगल ड्राइब पे यह सेव होड़ा है मुश्किल से 30 सेकेंड आप मालो कि 30 सेकेंड में एक वीडियो को आप करके फिर से आप गूगल ड्राइब पे आप डाल सकते हो आपको बस ज्यादा आपको इसमें टाइम वेस्ट नहीं होता बस एक क्लिक करना और सारी चीजिए अपने आप हो जाती है तो आप यहाँ देख सकतो अब मैं गूगल फोटो ओपेंड करता हूं और यहाँ अपलोड पे जाता हूं तो यहाँ गूगल ड्राइब में सेलेक्ट करता हूं तो अब आप देख सकतो यहाँ पे जो MP4 जो कनवर्ट को वह यहाँ अप सोग कर रहा है बस आपको यहाँ पे क्लिक करना है औ लोगों के लिए थोड़ा ये लगता होगा कि ऐसा भी हो सकता है ये नहीं हो सकता तो ये काफी इजी प्रोसेस है एक जीवी तक के वीडियो को आप इसली जो है कर सकते हो किसी भी फॉर्मेट में तो बस इतना ही अगर आपको ये मेरे वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कर कमेंट करना सेर करना और सब्सक्राइब करना मत देना धन्यवाद